तो चलो बात करते हैं pantoprazole के बारे में। तो pantoprazole जो है वो एक proton pump inhibitor है। अब इसके अंदर जो सबसे पहला सवाल आएगा वो यही आएगा कि proton pump क्या होता है, राइट? ठीक है, तो वो भी आपको समझ में आएगा, बस थोड़ी देर रुकिए। तो pantoprazole जो है वो स्टमक के अंदर एसिड के प्रोडक्शन को डिक्रीज़ करने के लिए यूज़ किया जाता है। मतलब अगर एसिड ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, ज़्यादा रिलीज़ हो रहा है, आसान भाषा में कहें तो Acidity है, तो उस कंडीशन में ये यूज़ होता है। इसको बहुत सारे acid related gastrointestinal conditions के लिए यूज़ किया जाता है। तो अब हमारा जो सबसे पहला सवाल आता है वो यही आता है कि ये काम कैसे करता है, इसका Mechanism of action क्या है। तो इसका मैकेनिज्म काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, वेरी सिंपल। इसका जो नाम है proton pump inhibitor, ये वही काम करता है। ये सिंपली जाकर proton pump को इनहिबिट करता है। तो proton pump जो है उसका एक और नाम है हाइड्रोजन पोटेशियम एटीपेज। अब इस नाम से तो ऐसा लगता है कि ये एक एंजाइम है, राइट? तो एग्जैक्टली ये एक एंजाइम ही है। proton pump एक एंजाइम है जो कि हमारे स्टमक में प्रेजेंट होता है और ये गैस्ट्रिक एसिड को रिलीज़ करवाता है। तो गैस्ट्रिक एसिड रिलीज़ कहाँ से होता है? तो गैस्ट्रिक एसिड रिलीज़ होता है पराइटल सेल्स से, राइट? पराइटल सेल्स से गैस्ट्रिक एसिड रिलीज़ होता है, लेकिन उसे रिलीज़ करवाता है एक एंजाइम जिसे कहते हैं proton pump. सिंपल। अब हमारा जो pantoprazole है वो इसी proton pump को जाके इनहिबिट कर देगा। अब इसे इनहिबिट कर देगा तो गैस्ट्रिक एसिड का रिलीज कम हो जाएगा, जिसकी वजह से ऑब्वियसली Acidity डिक्रीज हो जाएगी। अंडरस्टैंड? लेकिन ये काम तो तभी करेगा ना जब ये बॉडी के अंदर जाएगा, जब बॉडी इसे एक्सेप्ट करेगी, राइट? तो इसके फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब होता है। ये जीआई ट्रैक से एब्जॉर्ब होता है हमारे, काफ़ी अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब होता है। इसका पीक प्लाज्मा कॉन्सेंट्रेशन कुछ एक दो घंटे के अंदर अचीव हो जाता है। 77% ड्रग जो है वो बायो अवेलेबल भी होता है। और हाँ, ये 77 जो नंबर है इसे याद रखो। अब एब्जॉर्प्शन होने के बाद ये डिस्ट्रीब्यूट होता है प्रोटीन से बाइंड करके। 98% ड्रग जो है वो प्लाज्मा बाउंड होता है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूट बहुत ज़्यादा नहीं होता। ये मेजॉरिटी ड्रग जो है वो प्लाज्मा के अंदर ही रहता है, ज़्यादा टिश्यूज़ के अंदर ये डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता। सारा काम हो जाने के बाद इसका मेटाबॉलिज्म जो है वो लीवर के अंदर होता है और इनएक्टिव मेटाबोलाइट्स में इसे कन्वर्ट कर दिया जाता है। मेजॉरिटी ड्रग्स जो हैं वो यूरिन से एक्सक्रीट होते हैं, अप्रॉक्सीमेटली 77% ड्रग, 77, राइट। उसके अलावा जो बचते हैं वो फीसिस से एक्सक्रीट होते हैं। इसकी हाफ लाइफ जो है वो कुछ एक घंटे की मिलती है, लेकिन फिर भी इसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन काफ़ी लंबा रहता है क्योंकि नए proton pump की सिंथेसिस के लिए टाइम लगता है। ओके, अब ड्रग के इफेक्ट की बात करें यानी कि Side effects की बात करें तो जो कॉमन Side effects हैं जीआई से रिलेटेड, जैसे कि नौशिया, कॉन्स्टिपेशन और एब्डोमिनल पेन वगैरह, वो किसी किसी में देखा जा सकता है। हेडेक और डिजीनेस वगैरह भी। कुछ जो Side effects हैं वो जल्दी देखे नहीं जाते, मतलब कि लेस कॉमन Side effects, जैसे कि कोई एलर्जिक रिएक्शन हो, रैशेज हो, इचिंग वगैरह हो। लेकिन कुछ Side effects ऐसे होते हैं जो कि सीरियस होते हैं, रेयर होते हैं लेकिन सीरियस होते हैं, जैसे कि बोन फ्रैक्चर वगैरह।
अब आप कहोगे कि ये एसिड रिलेटेड ड्रग है, इसका बोन फ्रैक्चर से क्या लेना देना? तो देखो, यहाँ पर रोल आता है कैल्शियम का। कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए एसिडिक एनवायरनमेंट लगता है, लेकिन अगर आप pantoprazole काफ़ी लंबे टाइम तक लेंगे तो कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन बराबर नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से हमारी बोन्स जो है वो वीक हो जाएंगी, जिसकी वजह से बोन फ्रैक्चर हो सकता है। उसके अलावा लॉन्ग टर्म में किडनी डैमेज भी हो सकता है। प्रेगनेंसी के अंदर भी ये ड्रग लिया जा सकता है, लेकिन अगर क्लियरली पता हो कि हाँ इसकी ज़रूरत है तभी लेना है। और अगर कोई नर्सिंग वुमन है तो उनके अंदर थोड़ा सा ध्यान देने को कहा जाता है, क्योंकि ये ड्रग ब्रेस्ट मिल्क के अंदर भी एक्सक्रीट होता है। और अगर किसी को रीनल इम्पेयरमेंट है, जैसे कि किडनी डैमेज वगैरह, तो उनके अंदर डोज का एडजस्टमेंट ज़रूरी हो जाता है। अब इतनी सारी बातें हमने कर ली, लेकिन इसका इस्तेमाल कहाँ होता है? तो इसके यूजेस की बात करें तो ये गर्ड के अंदर यूज़ होता है। गर्ड के अंदर ये एसिड के सिक्रेशन को कम करता है, जिसकी वजह से जो सिम्टम्स हैं जैसे कि हार्ट बर्न, रिगर्जिटेशन, ये सारी चीज़ें कम होती हैं। पेप्टिक अल्सर की डिजीज़ में ये यूज़ होता है, ऑब्वियस सी बात है। एसिड के प्रोडक्शन को कम करता है, जिसकी वजह से अल्सर हीलिंग इंप्रूव होती है। helicobacter pylori के इरेडिकेशन में भी ये यूज़ होता है। इसे कॉम्बिनेशन में दिया जाता है एंटीबायोटिक्स के, ताकि हेलिकोबैक्टर को इरेडिकेट कम्प्लीटली किया जा सके। ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम में भी ये यूज़ होता है। ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम एक ट्यूमर कंडीशन है जिसके अंदर एसिड का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो उस कंडीशन में pantoprazole जो है वो एसिड के सिक्रेशन को कंट्रोल करता है। और Acidity को कंट्रोल करने के लिए सिर्फ pantoprazole ही नहीं है, और भी ड्रग्स हैं जैसे कि एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स। क्या होते हैं एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स? तो एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स को समझने के लिए ये वाली वीडियो देखो। बाकी मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. और हाँ, सब्सक्राइब करो यार।